हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप देख रहे हैं Bajrang Beej Bhandar YouTube channel। और आज हम बात करेंगे पत्तागोभी की खेती के बारे में और पत्तागोभी की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी के बारे में हम बात करेंगे कि इसके लगाने का एक उचित समय क्या है, इसके लिए खेत की तैयारी कैसे करनी चाहिए, कौन-कौन सी मिट्टियों में हम इसकी खेती कर सकते हैं, इसके लिए कितना तापमान होना चाहिए, इसकी कौन-कौन सी उन्नत किस्में हैं, इसके बीज को हम उपचारित कैसे करें, इसमें कौन-कौन से खरपतवार उगते हैं उनका नियंत्रण कैसे करना चाहिए, इसमें कौन-कौन से रोग लगते हैं, कौन-कौन से कीट लगते हैं उनका नियंत्रण हमको कैसे करना चाहिए, इसमें हमको खाद कौन-कौन सी लगानी चाहिए, कब लगानी चाहिए और इसका उत्पादन कितना होता है, तो सभी बातों पर चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेती संबंधित नई नई जानकारी आपको यहाँ से मिलती रहे और नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आज हम बात करेंगे पत्तागोभी की खेती की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पत्तागोभी की खेती हमको किस समय लगानी चाहिए। पत्तागोभी की खेती हमारे भारत देश में पूरे वर्ष की जाती है, खरीफ सीजन में भी की जाती है, रबी सीजन में भी की जाती है और जायद सीजन में भी की जाती है। कई स्थानों पर खरीफ सीजन में की जाती है, कई स्थानों पर रबी सीजन में की जाती है और कई स्थानों पर जायद सीजन में की जाती है। तो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग सीजनों में इसकी खेती की जाती है। यदि हम इसकी खरीफ सीजन में बुआई करते हैं तो आप 1 जुलाई से लेकर 31 अगस्त तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। यदि आप रबी सीजन में इसकी बुआई कर रहे हैं तो 1 सितंबर से लेकर 30 नवंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। यदि जायद सीजन में कर रहे हैं तो 1 मार्च से लेकर 30 जून तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। और पहले इसके नर्सरी तैयार की जाती है, उसके बाद इसको मुख्य खेत में ट्रांसप्लांट किया जाता है। बात करें इसके तापमान की तो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग तापमान की और अलग-अलग समय पर अलग-अलग तापमान की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप इसको रबी सीजन में लगा रहे हैं तो कम तापमान की आवश्यकता पड़ती है और यदि आप इसको जायद सीजन में लगा रहे हैं तो अधिक तापमान की आवश्यकता पड़ती है। कहने का मतलब कि इसकी खेती आप नम, ठंडी, गर्म, आर्द्र जलवायु में इसकी खेती कर सकते हैं। बात करें कि इसकी खेती के लिए कौन-कौन सी मिट्टी होनी चाहिए तो पत्तागोभी की खेती के लिए दोमट मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी, हल्की चिकनी मिट्टी, काली मिट्टी, पीली मिट्टी, हल्की रेतीली मिट्टी, इन सभी प्रकार की मिट्टियों में आप इसकी सफलतापूर्वक खेती कर सकते हैं। और मिट्टी का जो पीएच मान है वो 5.5 से 7 के बीच होना चाहिए और ऐसी भूमि हो जिसमें जल निकास की व्यवस्था हो। यदि जिस भूमि में जल भराव की समस्या रहती है उस जमीन में इसकी खेती नहीं की जा सकती है और इसके लिए मिट्टी में जीवाश्म और कार्बनिक पदार्थ की मात्रा उचित मात्रा में उपलब्ध हो तभी अच्छी तरीके से पत्ता गोभी की खेती की जा सकती है। बात करें इसके खेत की तैयारी की, तो जब हम खेत की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले हम दो जुताई आड़ी और तिरछी हैरो से करवा सकते हैं और हैरो से करवाने के बाद उसके बाद आप इसमें 15 से 20 टन सड़ी हुई गोबर की खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसी के साथ साथ आप 2 से 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ट्राइकोडर्मा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद आप चार जुताई आप कल्टीवेटर से करवाकर और अंतिम जुताई रोटावेटर से करवाकर आप खेत को समतल छोड़ सकते हैं। और पत्ता गोभी की जो खेती है वो आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो आप क्यारी में कर सकते हैं, एक आप बेड बनाकर कर सकते हैं। यदि आपके यहाँ जल भराव की समस्या ज़्यादा नहीं है तब आप क्यारी में भी कर सकते हैं, यदि जल भराव की समस्या है तो आप बेडों पर भी इसकी खेती कर सकते हैं। यदि आप बेड बनवा रहे हैं तो रोटावेटर से अंतिम जुताई करने के बाद आप बेड बनवाकर खेत को छोड़ सकते हैं और खेत आपका पौध रखने के लिए तैयार हो जाता है। बात करें इसके नर्सरी प्रबंधन की कि इसकी नर्सरी हमको कैसे तैयार करनी चाहिए, तो इसकी जो बुआई है हमने आपको बताया इसकी बुआई आप तीनों सीजनों में कर सकते हैं। यदि आप नर्सरी में इसकी बुआई कर रहे हैं तो तीन फीट चौड़े और लगभग पाँच से छः फीट लंबे आप लगभग आठ से दस बेड बना सकते हैं और आठ से दस बेडों पर आप बीज की बुआई कर सकते हैं। यदि आठ से दस बेडों पर आपके बीज का यदि जमाव सही होता है तो एक एकड़ खेत के लिए पौध तैयार हो जाती है। बात करें इसकी उन्नत किस्मों की, तो इसकी मार्केट में कई वैरायटियां आती हैं। कुछ वैरायटियों के हम आपको नाम बता दे रहे हैं, जैसे कि एक्शन हाईवे की चेकमेट आती है, एडवांटा की कीर्ति के नाम से आती है, सेमिनिस की ग्रीन चैलेंजर और वंडर बॉल के नाम से आती है, कलश की चैंप के नाम से आती है, मैको सीड्स की माही एक सौ उनतालीस के नाम से आती है और सकाटा की पूमा और ग्रीन एक्सप्रेस आती है और नामधारी सीड्स की सौरभ के नाम से आती है। तो मार्केट में कई वैरायटियां आती हैं और अलग अलग स्थानों पर अलग अलग वैरायटियां लगाई जाती हैं। आपके यहाँ कौन सी वैरायटी लगाई जाती है, कौन सा अधिक उत्पादन देती है, आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं। बात करें इसके बीज की मात्रा की, तो इसकी जो बीज की मात्रा है वो आपके लगाने के समय पर और लगाने के स्थान पर और लगाने की विधि पर निर्भर करती है कि इसकी बीज की मात्रा कितनी लगती है। एक एवरेज लगभग 100 ग्राम से लेकर 300 ग्राम बीज की मात्रा आपकी एक एकड़ खेत की रोपाई के लिए पर्याप्त हो जाती है। बात करें इसके बीज उपचार की, तो यदि हम मार्केट से इनके बीज को लेते हैं तो वो ऑलरेडी उपचारित आते हैं, हमको बीज उपचारित करने की जरूरत नहीं होती है। बात करें इसके बुआई के तरीके की, तो हमने पहले आपको बताया कि पहले हम इसकी नर्सरी तैयार करते हैं और नर्सरी तैयार करने के बाद जब हमारी पौध लगभग 25 से 30 दिन की हो जाती है और लगभग 5 से 6 पत्तों की हो जाती है, परिपक्व हो जाती है, तब हम इसकी मुख्य खेत में ट्रांसप्लांटिंग करते हैं। जब हम इसकी ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो लाइन से लाइन की दूरी लगभग सवा फीट होनी चाहिए और पौधे से पौधे की दूरी लगभग एक फीट होनी चाहिए। बात करें खाद और उर्वरक की, तो हमने पहले आपको बताया जब हम खेत की तैयारी कर रहे हैं उस समय हम सड़ी हुई गोबर की खाद का इस्तेमाल और ट्राइकोडर्मा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ हम रासायनिक खादों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि हम रासायनिक खादों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो जैसे कि डीएपी आप 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। डीएपी उपलब्ध नहीं है तो आप एनपीके का भी 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। पोटास 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, और इसी के साथ साथ एसएसपी सिंगल सुपर फॉस्फेट आती है, उसका आप 100 किलोग्राम से लेकर 150 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप कार्बोफ्यूरान 5 से 8 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप अंतिम जुताई कर रहे हैं, इन सभी को मिलाकर आप अंतिम जुताई से पहले इसको बिखेर कर और खेत को तैयार कर सकते हैं। जब आपकी फसल 10 से 15 दिन की हो जाती है उस समय हमको कौन सी खाद का इस्तेमाल करना चाहिए, तो उस समय आप यूरिया जो कि आप 30 से 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं और उसी के साथ साथ आप 1 से 2 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ह्यूमिक एसिड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि इनका आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप जब भी सिंचाई कर रहे हैं तो सिंचाई करने से पहले आप घोल के रूप में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जब आपकी फसल 25 से 30 दिन की हो जाती है उस समय हमको कौन सी खाद का इस्तेमाल करना चाहिए, तो उस समय आप यूरिया 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। यदि आप उस समय निराई कर रहे हैं तो निराई के साथ आप डीएपी 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप स्प्रे कर रहे हैं तो स्प्रे में आप एनपीके 19 19 19 या 20 20 20 का आप 800 ग्राम से लेकर 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और बोरोन 250 ग्राम से लेकर 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपकी फसल 40 से 45 दिन की हो जाती है उस समय आपको क्या इस्तेमाल करना चाहिए, तो उस समय आप एनपीके जीरो जीरो पचास का इस्तेमाल कर सकते हैं एक केजी प्रति एकड़ के हिसाब से। यदि आपके यहाँ पोटास लिक्विड में यदि उपलब्ध है या कैल्शियम लिक्विड में उपलब्ध है तो आप 500 से 800 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और उस समय आप यूरिया 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से सिंचाई के साथ घोल के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। बात करें सिंचाई प्रबंधन की, इसमें जो सिंचाई है, यदि आप इसकी खरीफ सीजन में फसल लगा रहे हैं तो खरीफ सीजन में ज़्यादातर बरसात होती रहती है, उस समय ज़्यादातर पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यदि फिर भी सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है तो आप आवश्यकता अनुसार सिंचाई कर सकते हैं। यदि आप रबी सीजन में और जायद सीजन में इसकी फसल लगा रहे हैं तो रबी सीजन में लगभग 8 से 10 दिन के अंतराल पर आप इसकी बार बार सिंचाई कर सकते हैं। यदि आप जायद सीजन में लगा रहे हैं 4 से 5 दिन बाद इसकी बार बार सिंचाई कर सकते हैं। बात करें इसके खरपतवार की और उनके नियंत्रण की, तो पत्ता गोभी की फसल में अलग अलग मौसम में अलग अलग खरपतवार उगते हैं, जैसे बथुआ, खरतुआ, जंगली पालक, दूब घास, मोथा और भी कई खरपतवार उगते हैं, वो उगते हैं। अलग अलग मौसमों में अलग अलग खरपतवार उगते हैं। खरपतवारों के नियंत्रण के लिए आप रोपाई से पहले पेंडमेथलिन 30 परसेंट ईसी फॉर्मुलेशन में आती है, उसकी एक लीटर मात्रा और पैराक्वाट डाइक्लोराइड 24 परसेंट एस एल फॉर्म में आती है, उसकी एक लीटर मात्रा आप प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। रोपाई से पहले, रोपाई से लगभग 12 से 24 घंटे पहले इनकी एक एक लीटर मात्रा की आप छिड़काव कर सकते हैं। यदि उसके बाद भी इसमें खरपतवार उगते हैं तो आप समय अनुसार निराई कर सकते हैं। बात करें इसमें रोग और उनके नियंत्रण की, तो इसमें कई रोग देखने को मिलते हैं। पहला रोग जो कि तना गलन, इसके लिए एजॉक्सीस्ट्रोबिन 11 परसेंट और टेबुकोनाजोल अठारह दशमलव तीन परसेंट वाले टेक्निकल को आपको 200 से 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एक दूसरा रोग है जो कि काला धब्बा है, जिसको हम ब्लैक स्पॉट बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50 परसेंट डब्ल्यू पी को 300 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला रोग है जो कि जड़गलन रोग है, जिसको हम रूट रॉट बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए आप मेटालेक्जिल 35 परसेंट उसकी आप 100 ग्राम मात्रा, थायोप्थेनॉन मिथाइल जो कि 70 परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्म में आती है उसकी आप 300 से 500 ग्राम मात्रा और कासुगामाइसिन तीन परसेंट एस एल फॉर्म में आती है उसकी आप 300 से 400 एम एल मात्रा, इन सभी के घोल को आप मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। या फिर आप एजॉक्सीस्ट्रोबिन 11 परसेंट और टेबुकोनाजोल अठारह दशमलव तीन परसेंट वाले टेक्निकल को आप 200 से 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला रोग है जो कि झुलसा या पत्ती धब्बा, जिसको हम रोग बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए आप एजॉक्सीस्ट्रोबिन तेईस परसेंट एस फॉर्मुलेशन में आती है, उसकी आप 150 से 180 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। या फिर आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50 परसेंट डब्ल्यू पी को आप 300 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला रोग है जो कि डैम्पिंग ऑफ है। ये रोग नर्सरी में अधिकतर देखने को मिलता है और नर्सरी में जब आप खरीफ सीजन में, बरसात के सीजन में इसकी नर्सरी तैयार करते हैं, उस समय इसका, इस रोग का प्रकोप अधिक देखने को मिलता है। इसकी रोकथाम करने के लिए आप एलियट फंजीसाइड को 30 से 40 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी में छिड़काव कर सकते हैं। और यदि आपकी फसल में यदि रोपाई करने के बाद यदि रोग देखने को मिलता है तब भी आप एलियट फंजीसाइड को 300 से 400 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला रोग है जो कि डाउनी मिल्ड्यू है। इसकी रोकथाम करने के लिए आप एजॉक्सीस्ट्रोबिन तेईस परसेंट एस फॉर्मुलेशन को 150 से 180 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। या फिर आप क्लोरोथेलोनिल जो कि पिचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी में आता है उसका आप 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद अगला रोग है जो कि फल सड़न रोग है। इसकी रोकथाम करने के लिए आप एजॉक्सीस्ट्रोबिन 11 परसेंट और टेबुकोनाजोल अठारह दशमलव तीन परसेंट एस फॉर्मुलेशन में आता है उसका आपको 200 से 250 एमएल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। तो ये पत्ता गोभी की फसल में रोग देखने को मिलते हैं और हमने आपको इनकी रोकथाम भी बताई है। अब बात करते हैं इनके कीटों की कि इनमें कौन कौन से कीट लगते हैं, उनका नियंत्रण हमको कैसे करना चाहिए। तो इसमें कई कीट देखने को मिलते हैं। पहला कीट है जो कि निमेटोड है। इसकी रोकथाम करने के लिए आप जब खेत की तैयारी कर रहे हैं उस समय आप कार्बोफुरान तीन परसेंट सी जी फॉर्मुलेशन में आता है, उसका पाँच से आठ के जी प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपने उस समय प्रयोग नहीं कर पाया है तो आप जब सिंचाई कर रहे हैं, फसल खड़ी में जब आप सिंचाई कर रहे हैं उस समय आप कार्बोफुरान को पाँच से आठ के जी प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद अगला कीट है जो कि कैबेज मैगेट है। इसकी रोकथाम करने के लिए आप क्लोरेंट्रानिलिप्रोल जो कि अठारह दशमलव पाँच परसेंट एस सी फॉर्मुलेशन में आता है उसका आप साठ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला कीट है जो कि माहू है और डायमंड बैक मॉथ या जिसको हम हीरक पतंगा कीट बोलते हैं, इनकी रोकथाम करने के लिए आप फिप्रोनिल पाँच परसेंट एस सी फॉर्मुलेशन में आती है, उसका आप 200 से 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। या फिर आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस एल फॉर्म में आता है, उसका आप 100 से 150 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला कीट है जो कि सफेद सुंडी है, जिसको हम सफेद लट भी बोलते हैं या व्हाइट ग्रब बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए आप थायमेथोक्सम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी को खेत की तैयारी के समय ही आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। 500 से 700 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसका बिखेर कर प्रयोग कर सकते हैं। यदि उस समय आपने प्रयोग नहीं कर पाया है तो जब आप ड्रेंचिंग कर रहे हैं तो ड्रेंचिंग में आप जो कि सिंजेंटा कंपनी का वॉल्यूम फ्लेक्सी आता है उसका आप 150 से 180 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं ड्रेंचिंग में। इसके बाद अगला कीट है जो कि दीमक है। इसके लिए आप फिप्रोनिल जीरो दशमलव तीन परसेंट आता है, उसका आप पाँच के जी प्रति एकड़ के हिसाब से खेत की तैयारी के समय इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस एल फॉर्म में आता है, उसका आप सिंचाई के साथ आप 200 से 250 एम एल प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद अगला कीट है जो कैबेज बटरफ्लाई है, जिसको हम गोभी की तितली बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए क्लोरेंट्रानिलिप्रोल जो कि अठारह दशमलव पाँच परसेंट एस सी में आती है, उसकी आप 50 से 60 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। या फिर आप इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एस जी फॉर्मुलेशन में आती है, उसकी आप 100 से 150 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। इसके बाद अगला कीट है जो कि गोभी छेदक है, जिसको हम कैबेज बोरर बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए आप क्लोरेंट्रानिलिप्रोल या इमामेक्टिन का प्रयोग कर सकते हैं। इस, इसके बाद अगला कीट है जो कि मकड़ी है, जिसको हम माइट बोलते हैं। इसकी रोकथाम करने के लिए आप डाइफेंथ्रॉन पचास परसेंट डब्ल्यू पी को 125 से 150 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव कर सकते हैं। तो ये रहे पत्ता गोभी के कीट और उनकी रोकथाम। अब बात करते हैं कि इसका उत्पादन कितना होता है। तो पत्ता गोभी का जो उत्पादन है वो आपकी देखरेख पर, आपकी लागत पर, लगाने के समय पर, लगाने के स्थान पर, मौसम पर, कई कारकों पर निर्भर करता है। वैरायटी पर भी निर्भर करता है कि इसका कितना उत्पादन होता है। एक एवरेज लगभग 100 से 150 कुंतल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन हो जाता है। और आप यदि पत्ता गोभी खेती कर रहे हैं, आपके यहाँ कितना उत्पादन होता है तो आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं। तो ये रही पत्ता गोभी की खेती की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी। तो आप देखते रहिए Bajrang Beej Bhandar यूट्यूब चैनल और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।